एक समय की बात है, एक दूर देश में माया नाम की एक छोटी लड़की रहती थी। माया को रात में टिमटिमाते तारों से भरे आकाश को निहारना अच्छा लगता था। हर रात सोने से पहले वह अपने मुलायम कंबल में लिपट जाती थी और अपनी खिड़की से बाहर देखती थी, खुद को सितारों के बीच उड़ने की कल्पना करती थी। एक रात जब माया सोने जा रही थी, उसने अपनी खिड़की के बाहर से एक हल्की सी फुसफुसाहट सुनी। माया, उसने कहा, मेरे साथ एक जादुई साहसिक यात्रा पर आओ। उत्सुक और उत्साहित माया दबे पांव खिड़की की ओर गई और बाहर झांकने लगी। वहां उसने मित्रवत मुस्कान वाला एक चमकता सितारा देखा। आप कौन हैं? माया ने पूछा। मैं स्टेला, स्टारलाइट परी हूं, स्टार ने उत्तर दिया। मैं तुम्हें रात के आकाश की यात्रा पर ले जाने आया हूं। बिना किसी हिचकिचाहट के माया अपनी खिड़की से बाहर निकली और खुद को स्टेला के साथ तैरते हुए पाया, जो सितारों की चमकदार श्रृंखला से घिरा हुआ था। साथ में वे दूर की आकाशगंगाओं, टिमटिमाते नक्षत्रों और झिलमिलाती निहारिकाओं का दौरा करते हुए एक आकर्षक साहसिक यात्रा पर निकले। जब वे ब्रह्मांड की यात्रा कर रहे थे, माया ने सितारों की कहानियां सुनी। हर किसी के पास बताने के लिए प्यार, बहादुरी और दोस्ती की एक कहानी थी। उसे आश्चर्य और विस्मय की भावना महसूस हुई जो उसने पहले कभी अनुभव नहीं की थी। अनंत काल की अद्भुत खोज के बाद स्टेला ने धीरे से माया को उसके शयन कक्ष की खिड़की की ओर निर्देशित किया। यह घर लौटने का समय है माया, उसने मुस्कुराते हुए कहा। अनिच्छा से माया ने स्टेला से विदा ली और वापस बिस्तर पर लेट गई। जैसे ही उसने अपनी आंखें बंद की, उसे पता था कि वह सितारों के बीच अपनी जादुई यात्रा की यादों को हमेशा संजो कर रखेगी। अगली सुबह माया अपने चेहरे पर मुस्कान के साथ उठी, यह जानते हुए कि भले ही वह पृथ्वी पर वापस आ गई है, सितारे हमेशा वहां रहेंगे, चमकते रहेंगे और उस पर नजर रखेंगे। और उस दिन से जब भी माया रात के आकाश की ओर देखती, उसे स्टेला, तारों वाली परी, के साथ अपने असाधारण साहसिक कार्य की याद आती और ब्रह्मांड की सुंदरता के लिए खुशी और कृतज्ञता की गहरी भावना महसूस होती। उस सुखद विचार के साथ माया सो गई, सितारों के बीच नए रोमांच के सपने देखने के लिए तैयार। जैसे ही माया सोने के लिए चली गई, ऊपर के तारे कुछ अधिक चमकीले चमकने लगे, मानो वे उसे बता रहे हों कि रात के आकाश का जादू हमेशा रहेगा। वह उसके अगले साहसिक कार्य की प्रतीक्षा कर रही होगी।